फटाफट चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर जो मध्य प्रदेश जीके की क्लासेस है उसे कंटिन्यू कीजिए। एक्चुअली जो अब टाइम है, बहुत सीमित टाइम बचा है, बहुत सीमित समय में आपको जो है चीज़ों को कवर करके चलना होगा। तो भाई देखो, इतने कम टाइम में भाई यहाँ पर पॉसिबल तो नहीं है कि मैं यहाँ पर चीज़ों को कवर करते हुए चलूँ, लेकिन मैं अपनी तरफ से पूरा एफर्ट डालूंगा कि भाई जल्दी जल्दी जो है चीज़ों को हम क्लियर करते हुए चलें, क्योंकि यहाँ पर जो जीके है, जीके भाई बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहने वाला है जो आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर की जो कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई मैं बिल्कुल देर नहीं करूँगा और यहाँ पर हम पहला ही क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मालती माधव नामक नाटक की रचना किसने की? भाई भवभूति ने, ठीक है। भगवान आदिनाथ की प्रतिमा जो बावन गजा के नाम से जानी जाती है किस जिले में? भाई बड़वानी जिले में है। मध्य प्रदेश के सबसे सॉरी मध्य प्रदेश के सरसों उत्पादन जिले कौन से हैं भाई? ये भिंड और मुरैना, यहाँ पर सरसों का उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश के किस शहर का नाम दसपुर है? तो भाई मंदसौर शहर का नाम दसपुर है। राष्ट्रीय विधि संस्थान विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है भाई? भोपाल में। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे भाई? न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह, ठीक है, ये थे। अब यहाँ पर Raja Raman centre for advance technology कहाँ पर है भाई? तो इसको बोलते हैं यहाँ पर जो इंदौर में है, ठीक है, Raja Raman are are cat बोलते हैं इसको, तो ये इंदौर में स्थित है, है ना। ये परमाणु विभाग के अंतर्गत आता है एटॉमिक एनर्जी के। अब यहाँ पर एन सी सी परीक्षण महाविद्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है भाई? ग्वालियर में। कॉलेज ऑफ कॉम्बैट कहाँ स्थित है? तो भाई ये जो है महू मध्य प्रदेश में स्थित है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, जो 1971 में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। तानसेन का मूल नाम क्या था भाई? तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे था, ठीक है। कान्हा नेशनल पार्क किस जिले में है भाई? मंडला, मतलब जो है मध्य प्रदेश में है। अब नर्मदा नदी का उद्गम स्थल भाई अमरकंटक है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है भाई? राष्ट्रपति। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य पीठ कहाँ पर स्थित है भाई? जबलपुर में। वर्ष 2008 में मध्य प्रदेश में कौन से दो जिले गठित किए गए? तो ये सिंगरौली और सिंगरौली एवं अलीराजपुर जो है यहाँ पर दो जिले गठित किए गए थे, ठीक है। भारतीय मानक समय देशांश के निकटतम मध्य प्रदेश का कौन सा जिला है? रीवा जिला। मध्य प्रदेश में संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ पर है भाई? उज्जैन में। राज्य महिला आयोग का गठन कब हुआ था? तेईस मार्च उन्नीस सौ अंठानवे को राज्य महिला आयोग का गठन हुआ था। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से के, के संपर्क में है भाई? उत्तर प्रदेश को सर्वाधिक सीमा छूती है जो है मध्य प्रदेश की। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश में किन जिलों की संख्या कितनी थी? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश में जिलों की जो संख्या थी वो फोर्टी थ्री, यहाँ पर तैंतालीस जो है फोर्टी थ्री टोटल जिलों की संख्या थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। जनसंख्या की दृष्टि में मध्य प्रदेश सबका सबसे बड़ा जिला कौन सा है भाई? इंदौर है जनसंख्या की दृष्टि में। मालवा के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है भाई? सिगारी, जो मालवा के पठार की सबसे ऊंची चोटी है। बेतवा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है भाई? रायसेन के कुमरा गांव में उद्गमित, मतलब कुमरा गांव से उद्गमित हुआ है जो है यहाँ पर बेतवा नदी का उद्गम।
अब यहाँ पर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? डिंडोरी में। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? भाई ये जो है ये राला मंडल अभ्यारण्य है, जो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। अब यहाँ पर जो दूसरा है, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है भाई? ये जो है यहाँ पर दूधराज जो है मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है। चंबल नदी का उद्गम स्थल किस, कहाँ से हुआ? तो भाई महू इंदौर के जानापाव की पहाड़ी से जो है मध्य प्रदेश का जो है दक्षिण भारत की ड्रेविडियन शैली का मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो ये तेली का मंदिर है जो ग्वालियर में है, ठीक है। मुक्तिगिरी तीर्थ क्षेत्र कहाँ पर है? मुक्तिगिरी तीर्थ क्षेत्र दतिया में है। भारत भवन भोपाल की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बयासी में भारत भवन भोपाल की स्थापना हुई। मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? सिंगरौली। सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? पुराना जिला सिंगरौली। जंतर मंतर उज्जैन का निर्माता कौन है भाई? सवाई जयसिंह जो है जंतर मंतर उज्जैन का निर्माता। अमरकंटक से उत्खनित बॉक्साइट जो रहता है एक धातु को कहाँ भेजा जाता है भाई? ये रेणुकूट उत्तर प्रदेश में भेजा जाता है जो अमरकंटक से निकलती है, है ना। औद्योगिक विकास केंद्र मालनपुर कहाँ स्थित है? भिंड में। भाई औद्योगिक विकास केंद्र मालनपुर भिंड में स्थित है। औद्योगिक विकास केंद्र मेघनगर कहाँ है भैया? झाबुआ में है, ठीक है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कहाँ पर है भैया? सोहागपुर में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। चंदेरी के किले का निर्माता कौन है? प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल। प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल ये चंदेरी अशोकनगर किले का निर्माता है। केन नदी का उद्गम स्थल कहाँ से हुआ? कटनी जिले के तैमूर पर्वत से हुआ केन नदी का उद्गम स्थल। कहाँ से? कटनी जिले के जो तैमूर पर्वत है वहीं से भैया हमारी केन नदी निकली है, ठीक है। मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कान्हा। ये कान्हा किसला जो राष्ट्रीय उद्यान है यह मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। ओरछा निवाड़ी के में किस वंश का शासन था? ओरछा निवाड़ी में जो है बुंदेल, ओरछा का दुर्गा राज राजा वीर सिंह देव बुंदेल ने करवाया था। मतलब बुंदेल जो था वहाँ पर वंश का जो है शासन था, ठीक है, ओरछा निवाड़ी में। बेवर क्या है? एक प्रकार की कृषि पद्धति जो है वो उसको बेवर कहते हैं। भगोरिया हाट किस जनजाति से संबंधित है? भगोरिया हाट जो है यह भील जनजाति से संबंधित है। मैहर मध्य प्रदेश में सतना जिले में है, ठीक है। भरहुत स्तूप कहाँ पर है भाई? भरहुत स्तूप जो है वह सतना में है। भरहुत स्तूप कहाँ पर है भाई? सतना में। तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था भाई? बेहट ग्वालियर में हुआ था। लोक कवि ईसुरी का जन्म कहाँ हुआ था भाई? मेंढकी ग्राम झांसी। लोक कवि ईसुरी का जन्म कहाँ हुआ था भाई? मेंढकी ग्राम झांसी। विदिशा की उदयगिरी की गुफा का संबंध किस काल से है भाई? विदिशा की उदयगिरी का जो गुफा का संबंध है वह किस काल से? गुप्त काल से, ठीक है। शंकराचार्य की गुफा कहाँ है भाई? और ये ओम ओंकारेश्वर में है जो शंकराचार्य की गुफा, कहाँ पर? ओंकारेश्वर में। मध्य प्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी भोपाल की स्थापना कब कब हुई? तो भैया हिंदी ग्रंथ अकादमी भोपाल की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई, है ना, उन्नीस सौ उनहत्तर में। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय भाई जबलपुर में है। आल्हाखंड की रचना किसने की भाई? जागनिक ने आल्हाखंड की रचना की। मध्य प्रदेश का शीर्ष प्रतिनिधि लोकनाट्य कौन सा है? मार्च। मध्य प्रदेश का शीर्ष प्रतिनिधि लोक नृत्य क्या है भाई? मार्च। अब स्वांग किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? बुंदेलखंड का जो लोक नृत्य है वो स्वांग है, है ना। अला अलाउद्दीन खान किसके शिष्य थे? तो भाई ये अलाउद्दीन खान जो थे यह हाबू दत्त के शिष्य थे, ठीक है। दमोह क्षेत्र का प्राचीन नाम क्या है भाई? टुंडीकर। टुंडीकर जो है दमोह क्षेत्र का प्राचीन नाम है, ठीक है। महाजनपद काल लगभग 600 ईसा पूर्व की अवंती की राजधानी क्या थी? महाजनपद काल 600 ईसा पूर्व की जो अवंती की जो राजधानी थी वह माहिष्मती थी। हिंदी का पहला नाटक आनंद रघु आनंद, ठीक है, आनंद रघुनंद किसने लिखा था? ठीक है, हिंदी का पहला नाटक आनंद रघुनंद किसने लिखा था? तो भाई रीवा नरेश विश्वनाथ सिंह ने लिखा था। मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजाति कौन सी है? भील। गोल गधोड़े, ठीक है, गोल गधोड़े उत्सव का संबंध किस जनजाति से है? तो भील में परीक्षा विवाह के तहत गोल गधोड़े का उत्सव होता है। किस जनजाति में सेवा विवाह की प्रथा है? गोंड एवं बैगा जनजाति में सेवा विवाह की प्रथा है। महामृत्युंजय का मेला कहाँ लगता है भाई? रीवा में। सिंगाजी का मेला कहाँ लगता है भाई? ये पिपल्या खरगोन में लगता है, ठीक है, पिपल्या खरगोन में लगता है। मध्य प्रदेश की संस्कृति विभाग द्वारा प्रदत्त किए जाने वाला सर्वोच्च सम्मान कौन सा है भाई? महात्मा गांधी सम्मान। आमिर खान समारोह कहाँ मनाया जाता है? अलाउद्दीन खान संगीत अकादमी इंदौर में जो है आमिर खान जो है समारोह मनाया जाता है। उर्मिला महाकाव्य की रचना कौन है? उर्मिला महाकाव्य के रचनाकार जो हैं वह बालकृष्ण शर्मा नवीन है। उर्मिला महाकाव्य के रचनाकार कौन है? बालकृष्ण शर्मा नवीन। डिंडोरी जिले का गठन कब हुआ भाई? 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे के मंडला से पृथक होकर, ये मंडला से अलग होकर डिंडोरी जिले का जो है यहाँ पर गठन। नाट क्या है भाई? मार्च। मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित विधानसभा क्षेत्र कितने हैं? अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षित विधानसभा क्षेत्र थर्टी फाइव पैंतीस है। मध्य प्रदेश में राजमाता के उपनाम से किसको जाना जाता है? विजय राजे सिंधिया जो राजमाता के उपनाम से जानी जाती है। मध्य प्रदेश के विधानसभा भवन का नाम क्या है? इंदिरा गांधी विधानसभा भवन जो भोपाल में है, यह मध्य प्रदेश का विधानसभा भवन है। मध्यांचल भवन, मध्य प्रदेश भवन कहाँ स्थित है भाई? दिल्ली में है। मध्य प्रदेश के पश्चिम भाग में किस प्रकार की चट्टानें हैं? जो डक्कन ट्रेप चट्टानें हैं जो फैली हुई हैं। भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश किसका भाग है? गोंडवाना लैंड का भाग है। इसका महिला नीति बनाने वाले भारत का पहला राज्य कौन सा बना? महिला नीति बनाने वाला भारत का पहला राज्य मध्य प्रदेश बना है, ठीक है। शहद उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान किस जिले स्थान पर जिले का कौन सा जिला है? ठीक है, शहद उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान पर जिला कौन सा है? तो यह भैया मुरैना जिला है। कौन सा जिला है? मुरैना जिला है। मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो दयाशंकर नाथ जो है मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम उपाध्यक्ष थे। मध्य प्रदेश में मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ? अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को। मध्य प्रदेश में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? उन्नीस सौ सतहत्तर को, ठीक है। मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो मध्य प्रदेश के पहले लोकायुक्त जो थे वह न्यायमूर्ति श्री पी वी दीक्षित थे, ठीक है। न्यायमूर्ति श्री पी वी दीक्षित मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे, ठीक है। गंजेडियों का गंजेड़ियों सॉरी गंजेड़ियों का स्वर्गवास स्वर्ग मध्य गंजेड़ियों का स्वर्ग मध्य प्रदेश के किस शहर को कहा जाता है? बुरहानपुर, ठीक है। ग्वालियर शहर की स्थापना किसने की थी भाई? राजा सूरज सेन ने की थी छठी शताब्दी में। पशुपतिनाथ का मंदिर कहाँ पर है भाई? मंदसौर में है। मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र कहाँ है भाई? बड़वानी में जो है मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र है बड़वानी में। जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रबंधन केंद्र कहाँ है भाई? जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रबंधन केंद्र भोपाल में है। मध्य प्रदेश राज्य बीमा एवं फार्म विकास निगम कहाँ है भाई? राज्य बीमा एवं फार्म विकास निगम भोपाल में है। मध्यांचल भवन कहाँ है भाई? दिल्ली में। मध्य प्रदेश जनसंख्या स्तरीकरण दिवस कब मनाया जाता है भाई? मध्य प्रदेश जनसंख्या स्तरीकरण करण जो दिवस है वो ग्यारह मई को मनाया जाता है। 2011 की जनगणना मध्य प्रदेश की कौन सी जनगणना थी? तो भाई 2011 की जो जनगणना थी वह मध्य प्रदेश की छठी जनगणना, देश की पंद्रहवीं जनगणना थी। मध्य प्रदेश की छठी थी और देश की पंद्रहवीं, ठीक है। 2011 की किस जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के इंदौर संभाग की जनसंख्या में वृद्धि हुई? तो छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत। माधव गढ़ राष्ट्रीय उद्यान किन कितनी पहाड़ियों से घिरा हुआ है? तो माधव माधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है वह है बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। कितनी? बत्तीस पहाड़ियों से। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो नौरादेही सागर में जो है यह नौरादेही अभ्यारण्य है जो सागर में है, ठीक है। जिसका जो यहाँ पर वर्ग किलोमीटर की अगर बात करें तो ग्यारह सौ चौरानवे पॉइंट सत्तर, ग्यारह सौ चौरानवे दशमलव सत्तर वर्ग किलोमीटर में यह फैला हुआ है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बड़ा अभ्यारण्य है ये नौरादेही अभ्यारण्य, ठीक है। मध्य प्रदेश में रेप्टाइल पार्क कहाँ पर है भाई? मध्य प्रदेश में जो रेप्टाइल पार्क है वो पन्ना में है। कान्हा किसली मंडला को कब प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया? तो कान्हा किसली मंडला को 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। मध्य प्रदेश का रीवा जिला किस लिए प्रसिद्ध है भाई? सफ़ेद बाघ के लिए मध्य प्रदेश का जो है रीवा जिला प्रसिद्ध है। सफ़ेद बाघ यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश को उन्नीस सौ छप्पन के पूर्व किस नाम से जाना जाता था भाई? मध्य भारत, ठीक है। उन्नीस सौ अंठानवे में एम एम सिंहदेव सीमित समिति की सिफारिश पर कितने जिले गठित हुए थे? ठीक है, तो फिर से बोल देता हूँ, मध्य यहाँ पर जो मध्य प्रदेश का जीके है उन्नीस सौ अंठानवे में एम एम सिंहदेव समिति की सिफारिश पर कितने जिले गठित हुए थे? तो भाई छः जिले गठित हुए थे, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस पठार को गेहूं की डलिया के नाम से जाना जाता है? मालवा का पठार जो है यह गेहूं की डलिया के नाम से जाना जाता है। बुंदेलखंड की सर्वोच्च चोटी कौन सी है भाई? सिंध बाबा चोटी बुंदेलखंड की सर्वोच्च चोटी है, जिसकी ऊंचाई ग्यारह सौ बहत्तर मीटर है। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के चौदह राज्यों से होकर गुजरती है। कितने भाई? चौदह राज्यों के से होकर, है ना। जल वायु के आधार पर मध्य प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया है भाई? जलवायु के आधार पर जो है मध्य प्रदेश को चार भागों में बांटा गया है। वर्षा की दृष्टि से मध्य प्रदेश कितने भागों में बटा है भाई? वर्षा की जो दृष्टि से मध्य प्रदेश तीन भागों में बटा हुआ है। मध्य प्रदेश के सर्वाधिक भूभाग में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी। सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है भाई? जलोढ़ मिट्टी, ये सर्वाधिक उपजाऊ होती है। मालवा की गंगा में, मालवा की गंगा के नाम से किस नदी को जानते हैं? सिप्रा नदी को मालवा की गंगा के नाम से जानता है। मालवा की गंगा की जो नदी है वह सिप्रा नदी है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किसे कहते हैं? नर्मदा नदी को भाई। ओरछा किस नदी के किनारे बसा है? बेतवा नदी के किनारे। केन नदी किस नदी में जाकर मिलती है भाई? केन नदी हमारी यमुना नदी में जाकर मिल जाती है, ठीक है। चचाई जलप्रपात किस नदी पर है? तो भाई बीहड़ नदी पर जो है यह चचाई जलप्रपात है। टोंस नदी का प्राचीन नाम क्या था भाई? तमसा, ठीक है। टोंस नदी का प्राचीन नाम क्या था? तमसा।
जल संसाधन विभाग की स्थापना कब हुई? 1956 को जल संसाधन विभाग की स्थापना हुई, ठीक है। गांधी सागर बाँध किस नदी पर बनाया गया? चंबल नदी पर गांधी सागर बाँध बनाया गया, ठीक है। बाण सागर बाँध किस नदी पर बनाया गया था? बाण सागर बाँध जो है यह सोन नदी पर बनाया गया था। बाण सागर परियोजना किन किन राज्यों के मध्य है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, ये तीन राज्यों के मध्य जो है बाण सागर परियोजना है। वनों का राष्ट्रीयकरण सर्वप्रथम कब हुआ था? 1970 को वनों का जो राष्ट्रीयकरण सर्वप्रथम हुआ था 1970 को। मध्य प्रदेश में सामाजिक वनिकी योजना कब प्रारंभ हुई थी? मध्य प्रदेश में सामाजिक वनिकी योजना उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रारंभ हुई थी। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है भाई? जबलपुर में। मध्य प्रदेश झील प्राधिकरण की स्थापना कब हुई भाई? 2004 में मध्य प्रदेश झील प्राधिकरण की स्थापना हुई। रानीखेत क्या है भाई? यह पक्षियों में होने वाला एक जानलेवा रोग है जिसे हम रानीखेत। खनिज निगम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बासठ को मध्य प्रदेश राज्य खनिज निगम की स्थापना हुई। चीनी मिट्टी का मूल नाम क्या है भाई? क्योलिन चीनी मिट्टी का मूल नाम है, ठीक है। कोयला किस प्रकार की चट्टानों से प्राप्त होता है भाई? अवसादी चट्टानों से हमारा कोयला प्राप्त होता है। शीशे के अयस्क को क्या कहते हैं भाई? गेलेना। मध्य प्रदेश का प्रमुख खनिज कौन सा है भाई? मध्य प्रदेश का जो प्रमुख खनिज है वह कोयला है। मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का गठन कब हुआ? एक दिसंबर 1950 को मध्य प्रदेश के विद्युत मंडल का गठन हुआ था। मध्य प्रदेश के सर्वप्रथम विद्युत उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था? तो मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम विद्युत उत्पादन जो है यह उन्नीस सौ पाँच को आरंभ किया गया था, प्रारंभ किया गया था मध्य प्रदेश सर्वप्रथम विद्युत उत्पादन, ठीक है। नेपानगर कागज मिल को विद्युत आपूर्ति कहाँ से होती है? नेपानगर कागज मिल को जो विद्युत आपूर्ति है वह चंदानी ताप विद्युत केंद्र, चांदनी ताप विद्युत केंद्र से प्राप्त होती है। नेपानगर की जो कागज मिल को विद्युत की आपूर्ति वह चांदनी ताप विद्युत नगर से प्राप्त होती है। बायोगैस से बिजली उत्पन्न करने वाला मध्य प्रदेश का पहला गांव कौन सा है भाई? ये करसद गांव है जो बायोगैस से बिजली प्राप्त कर करता है, ठीक है। करसद गांव जो बैतूल में है। मध्य प्रदेश ऊर्जा निगम की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में मध्य प्रदेश ऊर्जा निगम की स्थापना की गई। मध्य प्रदेश वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ है भैया? वित्त निगम का मुख्यालय यहाँ पर इंदौर में है मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश है एर्गो एंड इंडस्ट्रीज, ठीक है, कॉरपोरेशन, ठीक, का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो Madhya Pradesh ergo and industries का जो उद्यापन, जो मुख्यालय है वह है भोपाल में स्थित है, ठीक है। निमरानी फूड पार्क मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो खरगोन में निमरानी फूड पार्क स्थित है, ठीक है, कहाँ पर? खरगोन में, ठीक है। पीलू खेड़ी उद्योग विकास केंद्र मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो पीलू खेड़ी उद्योग विकास केंद्र मध्य प्रदेश में राजगढ़ में स्थित है। पीलू खेड़ी उद्योग विकास केंद्र कहाँ पर है भाई? राजगढ़ में, ठीक है। मध्य प्रदेश में विद्युत चालित पंप का निर्माण कहाँ पर होता है? मध्य प्रदेश में विद्युत चालित पंप का निर्माण देवास में होता है। स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है भाई? सागर में। मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सिंचित फसल जो है यह कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सिंचित फसल जो है यह गेहूं है। कौन सी? गेहूं, ठीक है। सूरज धार योजना का संबंध किससे? अनुसूचित जनजाति के कृषकों की आर्थिक स्थिति सुधारने हेतु, ठीक है। यह सूरजधार योजना का संबंध किससे? अनुसूचित जनजाति के कृषकों की आर्थिक स्थिति सुधारने हेतु। मिर्ची उत्पादन में मध्य प्रदेश का शीर्ष जिला कौन सा है भाई? मिर्ची उत्पादन में मध्य प्रदेश का शीर्ष जिला जो है यह खरगोन है। सर्वप्रथम पंचायत अधिनियम कब आई? तो भाई उन्नीस सौ बासठ को सर्वप्रथम पंचायत अधिनियम आई। मध्य प्रदेश में मतदाता दिवस भाई प्रतिवर्ष पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है मध्य प्रदेश में मतदाता दिवस।
मनरेगा योजना मध्य प्रदेश में दो फरवरी दो फरवरी उन्नीस सौ छह को लागू हुई। कौन सी मनरेगा योजना? दो फरवरी उन्नीस सौ छह को। मध्य प्रदेश का प्रथम नगर पालिका का गठन कब हुआ? तो भाई यह जबलपुर में हुई मध्य प्रदेश की प्रथम नगर पालिका, जिसका गठन हुआ था अठारह सौ चौंसठ को। कब हुआ था? अठारह सौ चौंसठ, काफ़ी टाइम हो गया। मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिरीक्षक कौन है? ठीक है, तो ये मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिरीक्षक वी जी घाटे हैं। कौन से? वी जी घाटे, ठीक है। मध्य प्रदेश में विशेष सशस्त्र बल एक्ट कब लागू किया गया? मध्य प्रदेश में विशेष सशस्त्र बल एक्ट जो है उन्नीस सौ सड़सठ को लागू, उन्नीस सौ अड़सठ, सॉरी, उन्नीस सौ अड़सठ को लागू किया गया, ठीक है। वाहन कर्मचारी प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है भाई? रीवा में, है ना। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बंदी हित दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो बंदी हित दिवस का आयोजन पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को किया जाता है। मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे? बीपी दुबे। यह मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक थे बीपी दुबे। सर्व शिक्षा अभियान कब से चलाया जा रहा है? तो 2001 से सर्व शिक्षा अभियान चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश में आवासीय खेलकूद संस्था कहाँ पर है? सीहोर में भैया। मध्य प्रदेश खेलकूद आवासीय जो है संस्था सीहोर में है। मध्य प्रदेश में यूनानी चिकित्सा महाविश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो यूनानी चिकित्सा महाविश्वविद्यालय बुरहानपुर में है। विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सैंतालीस को विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है भैया? ग्वालियर में रूप सिंह स्टेडियम है जो क्रिकेट का है। युवा नेतृत्व ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ पर है भाई? युवा नेतृत्व ग्रामीण विकास संस्थान होशंगाबाद में। प्रकाश तराण पुरस्कार जो है यहाँ पर स्टेडियम कहाँ पर है भाई? प्रकाश तराण पुष्कर जो स्टेडियम है यह भोपाल में है। एकलव्य पुरस्कार विजेता अक्षय भाटी का संबंध किससे है, किस खेल से है? तो भाई एकलव्य पुरस्कार के विजेता जो अक्षय भाटी है, घुड़ सवारी, घुड़ सवारी जो होती है उसमें इन्होंने जो है इसका संबंध है, जहाँ पर घुड़सवारी में जो हमें पुरस्कार मिलता है एकलव्य पुरस्कार जो है यहाँ पर मिलता है, ठीक है। अब मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम रेल मार्ग का निर्माण किस वर्ष में हुआ? तो उन्नीस तो अठारह सौ पैंसठ में सर्वप्रथम रेल मार्ग जो है मध्य प्रदेश में इसका जो है निर्माण चालू हुआ था, ठीक है, रेल मार्ग का। Railway sleepery sorry railway sleeper बनाने का कारखाना मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो रेलवे स्लीपर बनाने का जो कारखाना है यह बुधनी बनखेड़ी सीहोर में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर? बुधनी बनखेड़ी सीहोर में, यहाँ पर रेलवे स्लीपर का कारखाना है। अब मध्य प्रदेश के इंदौर में दूरदर्शन केंद्र कब स्थापित हुआ? उन्नीस सौ चौरासी को मध्य प्रदेश के इंदौर में दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ। मालवा उत्सव का आयोजन किस के द्वारा किया जाता है भाई? मध्य प्रदेश शासन के संस्कृति विभाग के द्वारा मालवा उत्सव आयोजन का आयोजन किया जाता है। तुलसी समारोह कहाँ आयोजित होता है भाई? चित्रकूट में। रामायण कला संग्रहालय कहाँ पर है भाई? ओरछा जिले के निवाड़ी में रामायण कला संग्रहालय है। मासिक पत्रिका कलावर्ता, ठीक है, का प्रकाशन किसके द्वारा होता है? तो मासिक पत्रिका का कलावर्ता का जो यहाँ पर प्रकाशन है वह मध्य प्रदेश कला परिषद के द्वारा ही किया जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश संस्कृत अकेडमी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पचासी को मध्य प्रदेश संस्कृत की जो है मध्य प्रदेश अकादमी की स्थापना हुई उन्नीस सौ पचासी को।
अब यहाँ पर रानी दुर्गावती पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है भाई? आदिवासी विकास के लिए संस्था व्यक्ति को, ठीक है। आदिवासी विकास के लिए जो है यहाँ पर रानी दुर्गावती पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है, आदिवासी आदिवासी विकास के लिए। रामचंद्र शुक्ल अखिल भारतीय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आलोचना, ठीक है। आलोचना में जो है यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल अखिल भारतीय पुरस्कार दिया जाता है आलोचना में। मध्य प्रदेश में मारा की गुफाएँ कहाँ हैं? सिंगरौली में मारा की गुफाएँ। जैन तीर्थ स्थल पुष्पगिरी कहाँ पर है भाई? देवास में है जैन तीर्थ स्थल पुष्पगिरी। अब दौलत खां लोधी का मकबरा कहाँ है भाई? बुरहानपुर में दौलत खां लोधी का मकबरा है। पुरातात्विक स्थल खेड़ी नामा कहाँ पर स्थित है भाई? पुरातात्विक स्थल खेड़ी नामा जो है होशंगाबाद में स्थित ताम्रपाषाण युगीन स्थल है, ठीक है। यहाँ पर पुरातात्विक स्थल खेड़ी नामा जो है यहाँ पर है। कहाँ पर भाई? होशंगाबाद में स्थित ताम्रपाषाण युगीन स्थल है, ठीक है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी राजनीति कौन सी है? तो भाई भील, सॉरी, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भाई यहाँ पर भील जनजाति है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है भाई? भील। अब यहाँ पर गोल गधोड़े विवाह किस जनजाति से? भील से, ठीक है। भील, भीलों के गांव को किस नाम से जाना जाता है? तो फाल्य, फाल्य नाम से जो है यहाँ पर फाल्या नाम से जो है भीलों के गांव नामों को जाना जाता है। गांव के जो भील जनजाति रहती है इनके गांव को फाल्या नाम से जाना जाता है, ठीक है। कोलो की पंचायत को किस नाम से जाना जाता है भाई? कोलो की पंचायत जो है यह गोहिया पंचायत के नाम से जाना जाता है कोलो की पंचायत को, ठीक है। दतिया में दिगंबर जैन धर्म की किससे संबंधित है? 108 मंदिर। दतिया में जो दिगंबर जैन धर्म आज़ाद का जन्म कब हुआ? 23 जुलाई 1906 को चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म हुआ, ठीक है। अमझेरा राज्य की स्थापना किसने की थी? तो भाई महाराजा जोधपुर के पुत्र राव राम सिंह ने जो है अमरेरा अमझेरा राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। तो को तुकोजी राव होलकर के तोपखाने का प्रमुख तोपची कौन था? तो भाई यह था शहादत खां। कौन था? शहादत खां, ठीक है। अब खांडे राव किस युद्ध में मारा गया था? तो सत्रह सौ चौवन को जो है यहाँ पर कुम्हेरी की लड़ाई हुई थी जिसमें खांडेराव मारा गया था, ठीक है। रानी अवंतीबाई का जन्म कब हुआ था भाई? 16 अगस्त 1831 को रानी अवंतीबाई का जन्म हुआ था। मध्य प्रदेश का वीरीगिरी गांव किससे संबंधित है? तो मध्य प्रदेश का वीरीगिरी गांव जो है यह टांट्या भील का जन्म अठारह सौ यहाँ पर बयालीस, अठारह सौ बयालीस में वीरीगिरी गांव में हुआ था, तो टांट्या भील का से संबंधित है जो वीरीगिरी गांव का, ठीक है। अब यहाँ पर मध्य प्रदेश सीधी अकेडमी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरासी को। दादर जनजाति लोकनृत्य किस आदिवासी क्षेत्र से संबंधित है? दादर जनजाति लोकनृत्य बुंदेलखंड आदिवासी क्षेत्र से संबंधित है। किससे? बुंदेलखंड है। रतौना क्या है भाई? रतौना बैगा आदिवासियों का पर्व है, रतौना है, ठीक है। बाघ हस्तशिल्प के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो बाघ हस्तशिल्प के लिए मध्य प्रदेश का जो है यह धार जो है यहाँ पर शहर प्रसिद्ध है, ठीक है। धार जिला जो है यहाँ पर बाघ हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अमजद अली का संबंध किससे है? तो भाई यहाँ पर जो अमरद अमजद अली का जो संबंध है वह है सरोद वादन से है। किससे? सरोद वादन से, ठीक है। पीर बुधान का मेला कहाँ लगता है भाई? सांवरा शिवपुरी में पीर बुधान का मेला लगता है, ठीक है। मालती माधव किसकी रचना है? भवभूति की मालती माधव रचना है। कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है भाई? केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। मध्य प्रदेश की प्रथम हिंदी मासिक पत्रिका कौन है? तो भाई नवजीवन जो मध्य प्रदेश की प्रथम हिंदी मासिक पत्रिका है, ठीक है। पूर्ण चंद्रदेय समाचार, ठीक है, पूर्ण चंद्रदेय समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित होता था? तो पूर्ण चंद्र जो यहाँ पर समाचार पत्र था यह मराठी भाषा में होता था, ठीक है। अब मध्य प्रदेश के मिनांडर के सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए? मध्य प्रदेश में जो मिनांडर के सिक्के हैं यह बालाघाट से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। कहाँ से? बालाघाट से। समुद्रगुप्त का स्वभोग नगर किसे कहा जाता है? एरण सागर को, सागर, ठीक है, जो सागर में जो है एरण स्थित है, जिसको समुद्रगुप्ता गुप्त का जो है स्वभोग नगर कहा जाता है। खजुराहो के जगदम्बे, खजुराहो के जगदम्बे और चित्रगुप्त मंदिर किसके शासनकाल में बनवाए गए थे? तो यह गंगदेव के शासनकाल में बनवाए गए थे खजुराहो के जगदम्बे और चित्रगुप्त मंदिर, ठीक है। कृष्णराज ने परमार वंश की स्थापना की थी, ठीक है। मंदसौर से प्राप्त जीर्ण अभिलेख के किस वंश की जानकारी प्राप्त होती है? तो मंदसौर से प्राप्त जीर्ण अभिलेख से हमें गुहिल, गुहिल वंश की जो है यहाँ पर जानकारी प्राप्त होती है। यह विग्रहपाल के शासन की है, ठीक है। गुहिल वंश की जानकारी हमें प्राप्त होती है, ठीक है, जीर्ण अभिलेख से, है ना। पानीपत की तीसरी लड़ाई में किसने किसको पराजित किया था? भाई अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को पराजित किया था पानीपत की तीसरी लड़ाई में, ठीक है। सिंधिया वंश का संस्थापक कौन थे? राजोजी सिंधिया। अब घोड़ा डंडोरी के वन सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? घोड़ा डंडोरी के वन सत्याग्रह का नेतृत्व जो है राजन सिंह कोरकू ने किया था। घोड़ा डोंगरी के जो यहाँ पर वन सत्याग्रह था उसका नेतृत्व राजन सिंह कोरकू ने किया था। अठारह सौ छप्पन की क्रांति के नेता शहादत खां का संबंध किस क्षेत्र से है? महू से। भारतीय पर्यटन एवं वन प्रबंधन संस्थान ग्वालियर में स्थित है। मध्य प्रदेश महिला हॉकी एकेडमी कहाँ पर स्थित है? ग्वालियर में, ठीक है। पचमढ़ी का पानर, पचमढ़ी का पनार पानी किस क्षेत्र किस बात के लिए प्रसिद्ध है? तो पचमढ़ी का पनार पानी जो क्षेत्र है जड़ी बूटियों तथा बैंक स्थापित किया गया है। जड़ी बूटियों का यहाँ पर एक बैंक स्थापित किया गया था, इसलिए यहाँ पर जो है पनार पानी क्षेत्र प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश के किस शहर में भू उपग्रह संचार अन्वेषण केंद्र स्थापित किया जा रहा है? तो गुना में जो है यहाँ पर भू उपग्रह संचार मतलब जो यहाँ पर स्पेस का चीज़ों का पता लगाता है, ये गुना में जो है यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। अब उसके बाद देश का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र कहाँ पर स्थित है भाई? तो जबलपुर में स्थित है। मध्य प्रदेश में आदिवासी शोध संचार केंद्र कहाँ पर है भाई? झाबुआ में है। दुष्यंत कुमार पंडुलिपि संग्रहालय कहाँ पर है? दुष्यंत कुमार पंडुलिपि संग्रहालय भोपाल में है। मध्य प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम कहाँ स्थित है? छतरपुर में, है ना। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है भाई? इंदौर में। मध्य प्रदेश में भोजपुरी एवं पंजाबी साहित्य अकेडमी का गठन 31 जुलाई 2013 को किया गया था, भोजपुरी और पंजाबी साहित्य अकेडमी का गठन। राज्य मानव अधिकार आयोग का गठन उन्नीस सौ यहाँ पर पंचानवे को किया गया, राज्य मानव अधिकार आयोग का गठन, ठीक है। अब यहाँ पर टूरिया जंगल सत्याग्रह कब हुआ था? तो टूरिया जंगल सत्याग्रह 1930 को हुआ था। जबलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो सेठ गोविंद दास एवं द्वारका प्रसाद मिश्र ने जबलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया। किस किले में लिखा है कि न्याय मुकुट का हीरा है? तो न्याय मुकुट का हीरा है दतिया के किले में लिखा गया है ये, है ना। वर्तमान मध्य प्रदेश में रियासतों की संख्या कितनी है?
इकसठ, सिक्सटी वन मध्य प्रदेश वर्तमान में रियासतों की संख्या है, ठीक है। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा का जन्म कब और कहाँ हुआ भाई? भोपाल में हुआ था। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा का जन्म 1918 को, ये राष्ट्रपति थे भारत के, ठीक है। लता मंगेशकर का जन्म कब हुआ था? तो भाई मध्य प्रदेश के इंदौर में लता मंगेशकर का जन्म हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था? इंदौर में, है ना। पानिका जनजाति मध्य प्रदेश में कहाँ पाई जाती है? छिंदवाड़ा में पाई जाती है पानिका जनजाति है। भोपाल ट्रेडिज, भोपाल ट्रेजेडी के लेखक कौन है भाई? तो भोपाल ट्रेजेडी के लेखक सुब्रमण्यम हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु को क्या कहा जाता है भाई? यूनाला मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु को कहा जाता है। मध्य प्रदेश की राज्य फसल कौन सी है? सोयाबीन मध्य प्रदेश की राज्य फसल है। मध्य प्रदेश राज्य सचिवालय भवन कहाँ पर है? वल्लभ भवन, मतलब जो है यह भोपाल में स्थित है। तो मध्य प्रदेश का जो राज्य सचिवालय भवन है इसको वल्लभ भवन भी कहते हैं, है ना, जो भोपाल में स्थित है। राज्य के पुराने विधानसभा भवन को किस नाम से जाना जाता है? तो मिंटो हॉल। राज्य का जो पुराना विधानसभा भवन है उसको मिंटो हॉल भी कहते हैं। मध्य प्रदेश की सीमा उत्तर प्रदेश के कितने जिलों से लगती है? तो भाई सबसे ज़्यादा जो है मध्य प्रदेश की सीमा उत्तर प्रदेश के जिलों से लगती है, जो उत्तर प्रदेश के तेरह जिलों से लगती है। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो भाई सरला ग्रेवाल। सरला ग्रेवाल जो है मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी। मध्य प्रदेश का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो ग्वालियर अखबार 1840 में छपा था। यह मध्य प्रदेश का पहला प्रथम समाचार पत्र था। मध्य प्रदेश की सबसे मोटी कोयला परत कहाँ पर स्थित है? तो सिंगरौली में मध्य प्रदेश की सबसे मोटी कोयला परत जो है स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडारण कहाँ पर है? सुहागपुर क्षेत्र में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडारण है, ठीक है। मध्य प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? पंडित कुंजीलाल दुबे। यह मध्य प्रदेश के पहले विधानसभा अध्यक्ष थे पंडित कुंजीलाल दुबे। मध्य प्रदेश में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया था? तो भैया मध्य प्रदेश में दूसरी बार 1980 को सुंदरलाल पटवा मुख्यमंत्री के शासनकाल में लगाया गया था। मध्य प्रदेश में पहले लोकायुक्त कौन थे? तो भाई पीवी दीक्षित मध्य प्रदेश के पहले लोकायुक्त थे। और मध्य प्रदेश वित्त आयोग का गठन कब हुआ? मध्य प्रदेश वित्त आयोग का गठन 17 जून उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी यही क्लास थी भाई, यहाँ पर कुछ आपको मिस्टेक लगी होगी क्योंकि मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, तो यहाँ पर जितना मैंने कोशिश किया है भाई चीज़ों को कवर करके चलाऊँ, बाकी और आगे तक कोशिश करूँगा कि भाई क्लास को और लंबी करें हम, ताकि एक मिनिमम समय में जो है हम जीके को कवर कर सकें। उसके बाद भाई थोड़ा सा आपको करंट भी देखना होगा, आप जो है यहाँ पर कुछ खास खास चीज़ें जो देख लीजिएगा, अभी जो योजनाएँ आई हैं तो कोशिश करूँगा कि उसका भी मैं आपको अपडेट अपडेट देता रहूँ, ठीक है। बाकी आपको जो अभी कुछ करंट की चीज़ें जो मध्य प्रदेश में घटित हुई हैं, ठीक है, बाकी अभी कितने जो नए मंत्री बने हैं, ठीक है, कितने नए अभ्यारण्य बने हैं, ठीक है, कितने नए संग्रहालय बने हैं, तो ये सारी पर भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर जो है देखना होगा। बाकी मैं कोशिश करूंगा कि मेरे तरफ से जो करंट की चीज़ों को भी क्लियर करने की। बाकी अभी भाई यही क्लास है, अगली नेक्स्ट क्लास भी थोड़ा सा मैं आपको टाइम रहते ही कोशिश करूंगा कि और थोड़ी सी लंबी कर सकें, क्योंकि टाइम बहुत सीमित है, बहुत कम समय में हमको चीज़ों को कवर करते हुए चलना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, भाई चैनल के साथ बने जरूर रहना ताकि इस तरह की क्लासेस की अपडेट आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।